ये बच्चों, पहला जो मंथ है उसको कहते हैं जनवरी। जनवरी में डे होते हैं थर्टी वन डेज़ होते हैं जनवरी में। जनवरी कहते हैं पहले महीने को। फिर आगे है फेबररी। फेबररी में होते हैं ट्वेंटी एट डेज़ भी होते हैं और नाइन ट्वेंटी नाइन डेज़ भी होते हैं। फेबररी कहते हैं दूसरे महीने को। फिर आगे में है मार्च। मार्च में थर्टी वन डेज़ होते हैं। मार्च कहते हैं तीसरे महीने को। आगे है अप्रैल। अप्रैल में थर्टी डेज़ होते हैं और अप्रैल कहते हैं चौथे महीने को। मई मई में होते हैं थर्टी वन डेज़। मई कहते हैं पाँचवें महीने को। आगे है जून। जून में होते हैं थर्टी डेज़। जून कहते हैं छठे महीने को। आगे है जुलाई। जुलाई में होते हैं थर्टी वन डेज़। जुलाई कहते हैं सातवें महीने को। आगे है अगस्त। अगस्त में थर्टी वन डेज़ होते हैं। अगस्त कहते हैं आठवें महीने को। आगे है सितंबर। सितंबर में होते हैं थर्टी डेज़। सितंबर कहते हैं नौवें महीने को। आगे है अक्टूबर। अक्टूबर में थर्टी वन डेज़ होते हैं। अक्टूबर कहते हैं दसवें महीने को। आगे है नवंबर। नवंबर के नवंबर में थर्टी डेज़ होते हैं। नवंबर कहते हैं ग्यारहवें महीने को। एंड पे है दिसंबर। दिसंबर में थर्टी वन डेज़ होते हैं। दिसंबर कहते हैं बारहवें महीने को। एक साल में बारह महीने होते हैं और ये उनके नाम है। पहला है जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर और दिसंबर। बस यही आप लोगों का काम मंथ्स नेम है और मंथ्स में जितने उनके डेज़ होते हैं वो इस साइड पे लिखे हुए हैं। ठीक है, ओके बच्चों, यही था आप लोगों का आज बुक का काम। अल्लाह हाफिज़।